हेलो फ्रेंड्स, Manoj Rajguru की पॉलिटिकल साइंस क्लासेस में आपका स्वागत है। अगर आपको मेरे वीडियो, उनके कंटेंट और उनका प्रेजेंटेशन पसंद आए तो मेरे वीडियोस को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम पर मिलते रहें और एक ही प्लेटफॉर्म पर आप मेरे सारे वीडियो को एक्सेस कर सकें। Thank you.
जैसा कि पिछली क्लास तक हम लोगों ने पढ़ा था भारत में संसद का संगठन किस तरह का है, उसमें हमने Loksabha Rajyasabha दोनों के संगठन के बारे में डिटेल में बात करी थी। उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था संसद के कार्य और शक्तियां क्या हैं, जॉइंटली Loksabha और Rajyasabha मिलकर संविधान के द्वारा दिए गए किन विषयों पर काम करती हैं। उसके बाद हम लोगों ने देखने की कोशिश की थी कि हमारे यहाँ बाई कैमरल Legislature है, निम्न सदन को हम Loksabha और उच्च सदन को हम Rajyasabha कहते हैं, लेकिन दोनों हाउसेस के स्टेटस में क्या अंतर है, उनका नेचर किस तरह का है, तो वो डिटेल में हमने जान, जानने की कोशिश की कि किस तरह से Loksabha जो है वो Rajyasabha के कंपेयर में ज्यादा शक्तिशाली है या ज्यादा ताकतवर है। तो ये सारी बातें हम लोग पिछली क्लास के अंदर देख चुके थे। आज हम लोग एक और महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं और वो है Loksabha का अध्यक्ष। आपका जो बी पार्ट आता है क्वेश्चन पेपर के अंदर, उसके अंदर कई बार Loksabha Speaker के बारे में सवाल किया जाता है, तो उसी को हम यहाँ पर ध्यान में रखते हुए इस टॉपिक को यहाँ पर देखने की कोशिश कर रहे हैं। Loksabha का अध्यक्ष क्या व्यवस्था है उसके बारे में हम बात करेंगे। पहले कुछ इंपॉर्टेंट प्रोविजंस जो Constitution के अंदर बताए गए हैं उन पर हम चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहली बात हम लोग बात करते हैं आर्टिकल 93 के अंदर, है ना। आर्टिकल 93 क्या कहता है कि Loksabha का एक पीठासीन अधिकारी, मतलब पीठासीन अधिकारी मतलब प्रोसाइडिंग ऑफिसर, जो कि सदन की गतिविधियों का संचालन करता है, वो पीठासीन अधिकारी कहलाता है इन शॉर्ट। तो आर्टिकल 93 के अंदर Loksabha के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों की व्यवस्था की गई है। तो सोर्स की अगर हम बात करें कि ये संविधान के किस आर्टिकल से लिया गया है, तो हम आर्टिकल 93 का उल्लेख कर सकते हैं। आर्टिकल 93 में जिस लोकसभा अध्यक्ष की बात की गई है वो नियुक्त कैसे होगा, तो ये आपके लिए जानना जरूरी है कि जैसे ही आम चुनाव होते हैं, जनरल इलेक्शंस होते हैं, जनरल इलेक्शन के बाद जो पहली बैठक हो जाती है, पहली बैठक में तो जितने भी निर्वाचित सदस्य होते हैं उनको ओथ टेक कराई जाती है, शपथ दिलाई जाती है नवनिर्वाचित सदस्यों को। उसके बाद जो बैठक होती है Loksabha की, उस Loksabha की बैठक में सबसे पहला काम ही ये किया जाता है कि उसमें सदन के अध्यक्ष का चुनाव किया जाएगा। अब अब सदन का अध्यक्ष जो कि लोकसभा अध्यक्ष कहलाएगा, है ना, या स्पीकर जिसको हम अपनी भाषा में आ, कह सकते हैं। तो वो Loksabha का अध्यक्ष किसमें से चुना चुना जाएगा, तो हम कह सकते हैं कि संसद में जो सदस्य हैं, निर्वाचित सदस्य, उन्हीं उपस्थित सदस्यों में से Loksabha के अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है, है ना। अब Loksabha का अध्यक्ष का चुनाव होगा कब, तो हम लोग ये कह सकते हैं कि राष्ट्रपति जो है वो ये तय करता है कि Loksabha के अध्यक्ष की डेट क्या होगी, उसके चयन की तारीख क्या होगी, किस दिन Loksabha के सदस्य मिलकर अपने एक अध्यक्ष का चुनाव करेंगे। तो ये हम एक और बात बता सकते हैं कि राष्ट्रपति के द्वारा अध्यक्ष के चुनाव की तारीख तय की जाती है। तो आ, ये तीसरी बात। चौथी बात हम लोग जनरली ये कहते हैं कि Loksabha में हमारे यहाँ जो कि जनता का प्रतिनिधित्व करने वाला सदन है, उसमें बहुमत बहुत महत्वपूर्ण रखता है। तो ये देखा जाता है कि जिस दल का Loksabha में बहुमत मिलता है, या अब पिछले दशकों से हम ये कह सकते हैं कि जिस गठबंधन को Loksabha के अंदर बहुमत मिलता है, सामान्यतः उसी बहुमत वाले दल अथवा गठबंधन में से Loksabha के अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। क्यों? क्योंकि हम लोग जानते हैं कि उसके पास बहुमत है और बहुमत के आधार पर वो अपने प्रतिनिधियों को आसानी से Loksabha के अध्यक्ष पद पर निर्वाचित कर सकते हैं। तो ये एक और प्रैक्टिकल बात हम लोग देखते हैं कि सामान्यतः बहुमत दल से ही या बहुमत वाले गठबंधन से ही Loksabha अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात हम लोग चर्चा कर लेते हैं जिसको हम कंपेयर करते हैं ब्रिटेन से। हम ब्रिटेन को हम कहते हैं वो संसदीय व्यवस्था की जननी है। हमारी संसद की प्रणाली भी हमने ब्रिटेन से ग्रहण करी है। लेकिन ब्रिटेन का जो लोअर हाउस है जिसको हम कॉमन सभा कहते हैं, कॉमन सभा का एक स्पीकर होता है जिसको जो, जो कि जो, बिल्कुल हम हमारे लोकसभा अध्यक्ष की तरह ही है। लेकिन एक नेचर, इस पद के नेचर में एक अंतर हम यहाँ पर स्थापित कर सकते हैं, और वो अंतर क्या है कि कॉमन सभा के अंदर जब भी स्पीकर का चुनाव किया जाता है तो वो स्पीकर एक निर्दलीय पद माना जाता है। निर्दलीय पद मतलब वो स्पीकर किसी भी दल का हो, है ना। जैसे ही उसको स्पीकर के पद पर नियुक्त किया जाता है उसको अपने पल, अपने दल की सदस्यता से त्यागपत्र देना पड़ता है। कहने का मतलब ब्रिटेन में जो स्पीकर का पद है वो एक निर्दलीय पद है। लेकिन जब हम भारत में बात करते हैं तो हम बता सकते हैं कि भारत में इस प्रकार की ट्रेडिशन की एक कमी देखी जा सकती है। हाँ, यहाँ पर हम कह सकते हैं कि भारत में Loksabha के स्पीकर का पद ब्रिटेन और अमेरिका दोनों के मिल, दोनों का मिला-जुला स्वरूप है। आ, कैसे मिला-जुला स्वरूप है कि एक बार सपोज अभी ओम बिरला हमारे यहाँ पर Loksabha के स्पीकर हैं, है ना, Loksabha के अध्यक्ष हैं। ओम बिरला Loksabha में भारतीय जनता पार्टी के सदस्य के नाते चुने गए और जब उनको Loksabha का अध्यक्ष बना दिया तो उन्होंने अपने दल की सदस्यता से त्याग पत्र नहीं दिया। लेकिन संविधान उनसे क्या अपेक्षा करता है कि वो जब भी उस पद पर काम करेंगे, Loksabha के अध्यक्ष के पद पर काम करेंगे, तब उनका व्यवहार निर्दलीय रहेगा।
तो ये एक मिश्रित स्वरूप है। अमेरिका में इस तरह से होता है कि वहां पर जो आप लोगों ने पढ़ा था, जो निम्न सदन है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, जब उसका स्पीकर चुन लिया जाता है तो वो अपने पद की, अपने दल की सदस्यता से त्याग पत्र नहीं देता है। तो भारत में भी उसी तरह से लोकसभा का अध्यक्ष चुने जाने के बाद वो व्यक्ति अपने पद, अपने दल की सदस्यता से त्याग पत्र नहीं देता है। लेकिन अमेरिका में हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव का स्पीकर अपने पद पर रहते हुए, स्पीकर के पद पर रहते हुए दलीय नीतियों का समर्थन कर सकता है। लेकिन यहाँ पर हम भारत में क्या बता सकते हैं, ब्रिटेन की तरह स्पीकर जो है वो पद पर, लोकसभा अध्यक्ष के पद पर रहते हुए दलीय नीतियों का समर्थन खुले तौर पर नहीं करता। तो ये इस इस रूप में हम कह रहे हैं कि हमारे यहाँ का जो लोकसभा अध्यक्ष का पद है वो ब्रिटिश और अमेरिकन दोनों व्यवस्थाओं का एक मिला जुला स्वरूप हमें नजर आता है। फिर अगली बात हम ये कह सकते हैं कि लोकसभा का अध्यक्ष बनने के बाद क्या उसका वापस लोकसभा अध्यक्ष के रूप में पुनर्निर्वाचन किया जा सकता है? तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि संविधान ने पुनर्निर्वाचन पर कोई प्रतिबंध नहीं है। यहाँ पर एक प्रैक्टिकल बात हमको देखने देखने के लिए जरूरी है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी एनडीए की सरकार, एनडीए को बहुमत मिला और एनडीए में से लोकसभा लोकसभा अध्यक्ष के पद पर ओम बिरला को निर्वाचित किया गया है। अब जैसे ही इस लोकसभा का कार्यकाल पूरा होता है या नई लोकसभा का गठन होता है और उसमें अगर वापस एनडीए को बहुमत मिलता है और वापस अगर ओम बिरला लोकसभा का सदस्य चुने जाते हैं तो ये तो इस बात के लिए वापस उनको लोकसभा का स्पीकर बनाया जा सकता है अगर बहुमत दल चाहे तो। यानी कि उनके ऊपर पाबंदी नहीं है कि वो दूसरी बार लोकसभा के अध्यक्ष नहीं बन सकते। कंडीशन क्या है कि एक तो उस व्यक्ति का खुद का चुनाव जीतना जरूरी है और दूसरा वो जिस दल अथवा गठबंधन से है उसका भी बहुमत में आना जरूरी है। तो इस रूप में हम कह सकते हैं कि कोई व्यक्ति अगर चाहे या किसी भी व्यक्ति को एक से अधिक बार भी लोकसभा का अध्यक्ष बनाया जा सकता है। तो ये एक और प्रोविजन जो हम स्पीकर के बारे में बता सकते हैं। देखिए हायरार्की के हिसाब से अगर देखें, किसी और क्लास में हम डिस्कस करेंगे कि भारत के अंदर जितने भी संवैधानिक पद है उन संवैधानिक पदों को एक निश्चित क्रम में रखा गया है, है ना, कि सबसे ऊपर राष्ट्रपति होगा, फिर उपराष्ट्रपति होगा, सर्वोच्च न्यायालय के न्याय मुख्य न्यायाधीश होंगे, ये एक हायरार्की रखी गई है। तो अगर हायरार्की के आधार पर हम देखें तो लोकसभा का अध्यक्ष का पद इतना महत्वपूर्ण है कि प्रधानमंत्री और उप प्रधानमंत्री के बाद इन्हीं का स्थान आता है। जितने भी कैबिनेट मिनिस्टर हैं लोकसभा का अध्यक्ष का पद उनसे भी ऊपर है। और अगर हम हायरार्की वाइज देखें तो जो हायरार्की डिसाइड की गई है उसमें लोकसभा स्पीकर का स्थान सातवें नंबर पर आता है, जो कि कैबिनेट मंत्रियों से भी ऊपर है। तो आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हो कि कितना महत्वपूर्ण पद है लोकसभा का स्पीकर संवैधानिक तौर पर। एक आखिरी ये आखिरी बात करने के बाद अगर हम कार्यकाल की दृष्टि से बात करें कि लोकसभा के अध्यक्ष का कार्यकाल क्या है, तो एक, एक इस लैंग्वेज को आप ध्यान से समझना, लोकसभा के जीवन काल पर्यंत तक अध्यक्ष अपने पद पर बना रहता है।
इस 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 टेक्निकल तथ्य को हम समझने की कोशिश करते हैं। Loksabha का जीवन काल, Loksabha का जीवन काल कितना है, मतलब उसका टेन्योर कितना है। जनरल कंडीशन में हम क्या कहते हैं, एक जनरल इलेक्शन के बाद Loksabha का टेन्योर है पांच वर्ष, है ना। तो इस हिसाब से हम क्या बता सकते हैं, Loksabha के अध्यक्ष का कार्यकाल भी कितना है, पांच वर्ष। लेकिन अगर हम इसको दूसरे एस्पेक्ट में देखें तो पार्लियामेंट्री सिस्टम के अंदर Loksabha का कोई निश्चित कार्यकाल नहीं होता है, समय से पहले भी उसको भंग कर किया जा सकता है। तो अगर समय से पहले Loksabha को भंग कर दिया जाता है तो Loksabha का कार्य, लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल भी उसी समय समाप्त हो जाता है। तो ये एक महत्वपूर्ण बात है कि Loksabha जब तक कार्यशील रहती है, जब तक Loksabha जीवित रहती है, है ना, जब तक, जब सामान्य परिस्थितियों में पांच वर्ष और असामान्य परिस्थितियों में जब तक उसको भंग नहीं कर दिया जाए तब तक ये उसका टेन्योर है। तो इसी टेन्योर के अकॉर्डिंग हम Loksabha के अध्यक्ष पद का कार्यकाल भी डिफाइन कर सकते हैं। तो ये एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर हम बता सकते हैं। सामान्य परिस्थितियों में लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल पांच वर्ष और असामान्य परिस्थितियों में हम क्या कह सकते हैं, जब तक Loksabha का अपना क्रियान्वित की जाती है या क्रियाशील रहती है, जब तक उसको भंग नहीं कर दिया जाता समय से पहले, तब तक Loksabha का अध्यक्ष भी अपने पद पर बना रहता है। अब ये तो हुई जनरल कंडीशंस की बात है ना, लेकिन हम ये बता सकते हैं कि Loksabha के अध्यक्ष को संविधान के अनुसार तीन परिस्थितियों में ये पद खाली हो सकता है। Loksabha का अध्यक्ष का पद तीन विशेष परिस्थितियों में रिक्त हो सकता है। वो तीन परिस्थितियां कौन सी है कि अगर, जैसे अभी हमने एक बात कही थी कि Loksabha का अध्यक्ष कौन बनेगा, तो आपको मैंने पिछली स्लाइड में बताया था कि आम चुनावों के बाद जो व्यक्ति आ, सदन का सदस्य होता है उसी सदस्य को Loksabha का अध्यक्ष बनाया जाता है, है ना। लेकिन इन केस आप आप ये कल्पना करो कि अगर उस वो व्यक्ति आ, या उसका चुनाव संदिग्ध रहता है या उसके चुनाव के ऊपर कोई क्वेश्चन मार्क लग जाता है और उसके आधार पर उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है, है ना, और इसी दौरान यानी कि उसके चुनाव जीतकर सदन में आने से लगाकर डिस्क्वालीफाई के समय के बीच की जो अवधि है, अगर उसको अध्यक्ष बना दिया जाता है तो जैसे ही उसको सदन की सदस्यता से डिस्क्वालीफाई किया जाता है वो Loksabha के अध्यक्ष का पद भी अपने आप खाली हो जाता है। कहने का मतलब सदन का सदस्य नहीं रहने पर कोई व्यक्ति Loksabha का अध्यक्ष नहीं रह सकता, सदन का सदस्य होने के नाते ही वो व्यक्ति अपने पद पर बना रहता है। तो ये पहली परिस्थिति जो संविधान बताता है। दूसरी बात यहां पर कि अगर लोकसभा अध्यक्ष चाहे तो खुद लिखित में अपने हस्ताक्षर के के त्यागपत्र के द्वारा अपने पद से इस्तीफा दे सकता है। और वो अपना इस्तीफा किसको देगा? Loksabha का जो उपाध्यक्ष होता है, यहाँ ध्यान रखना, कई बार कंपटीशन एग्जाम में ये प्रश्न भी बनता है, Loksabha का अध्यक्ष उपाध्यक्ष को अपना त्यागपत्र देता है और वो भी रिटर्न में अपने सिग्नेचर के द्वारा। तो समय से पहले स्वैच्छिक त्यागपत्र के द्वारा भी Loksabha का अध्यक्ष अपना पद छोड़ सकता है। ये दूसरी परिस्थिति है। और तीसरी परिस्थिति, ये विशेष ध्यान रखना कि Loksabha का अध्यक्ष बनाता कौन है? Loksabha के सदस्य मिलकर Loksabha के अध्यक्ष का चुनाव करते हैं। ये ध्यान रखना, Loksabha के सभी सदस्य मिलकर अपने अध्यक्ष का चुनाव करते हैं। इसीलिए अगर अगर Loksabha के अध्यक्ष का व्यवहार संविधान के अनुरूप नहीं है, तब ऐसी स्थिति में Loksabha के ही सदस्यों को ये अधिकार है कि वो एक एक संकल्प पारित करके अपने अध्यक्ष को उसके पद से हटा सकते हैं। और इसके लिए विशेष बहुमत की प्रक्रिया, विशेष बहुमत मतलब ऐसा नहीं है कि जितने लोग आ गए उसकी मेजोरिटी के बल पर उसको हटा दें। विशेष बहुमत को संविधान के द्वारा परिभाषित किया गया है। उस विशेष बहुमत की प्रक्रिया के द्वारा Loksabha के अध्यक्ष को समय से पहले Loksabha के सदस्य भी हटा सकते हैं। तो ये और तीन परिस्थितियां जिसके बेस पे हम Loksabha के स्पीकर के कार्यकाल की बात बता सकते हैं। यहाँ पर आप ध्यान रखना, ये जो तीसरी कंडीशन की हमने बात करी कि अगर किसी Loksabha के अध्यक्ष का पद आ, आ, Loksabha के अध्यक्ष को उससे पद से हटाने की प्रक्रिया Loksabha में चल रही है, तो जब वो प्रक्रिया चलती है तब Loksabha का अध्यक्ष Loksabha की अध्यक्षता नहीं करता है। ये ध्यान रखना आप। मैं फिर रिपीट कर रहा हूं इस चीज को कि अगर Loksabha के अध्यक्ष को हटाने की प्रक्रिया Loksabha में चल रही है, ये जो थर्ड कंडीशन जो अभी हमने बताई, तो उस प्रक्रिया के दौरान वो अध्यक्ष सदन की अध्यक्षता नहीं करता है, यानी कि हम ये कह सकते हैं वो पीठासीन नहीं रहता है, वो उस सेशन को चेयर नहीं करता है। ये एक महत्वपूर्ण बात। दूसरा, जब जब इस थर्ड कंडीशन के अकॉर्डिंग किसी अध्यक्ष को पद से हटाने की प्रक्रिया चल रही है, तो उस दौरान उस अध्यक्ष को क्या अधिकार होता है कि वो सदन में अपनी बात रख सकता है। सदन में अगर कोई डिस्कशन हो रहा है तो वो उस पर वोटिंग राइट्स भी रख सकता है, लेकिन वो निर्णायक मत, जिसको हम कहते हैं कि डिसीजन मेकिंग का जो निर्णायक मत होता है, निर्णायक मत थोड़ी देर में मैं आपको और स्पष्ट करूंगा। तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि सदन का अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष निर्णायक मत देने के अलावा सदन में अपनी बात रख सकता है, अपने विचार रख सकता है और सामान्य मतदान में वो भाग ले सकता है। तो ये एक महत्वपूर्ण बात और जो संविधान उससे जुड़ा उसके बारे में करता है। फिर एक एक और बात जो हम यहाँ पर कर सकते हैं, अभी आपने सबसे पहले देखा था कार्यकाल में कि Loksabha के जीवन काल तक लोकसभा अध्यक्ष अपने पद पर बना रहता है, है ना। इसका मतलब क्या है कि जैसे ही पांच वर्ष पूरे हो गए और जब तक Loksabha, नई Loksabha, आम चुनावों के बाद नई Loksabha का गठन नहीं होगा, तब तक Loksabha का अध्यक्ष अपने पद पर बना रहता है। हालांकि वो फॉर्मल एक्शन नहीं ले सकता, लेकिन फिर भी वो पद खाली नहीं रहता है। नई Loksabha में नए अध्यक्ष के पद तक ग्रहण करने तक वो अपने पद पर बना रहता है। तो ये भी एक प्रावधान जो संविधान के द्वारा लोकसभा अध्यक्ष के बारे में किया गया है। अब हम लोग बात करते हैं भारत में लोकसभा अध्यक्ष की शक्तियां, उसके पावर्स क्या है, उसका रोल क्या है या उसके फंक्शंस क्या है। लोकसभा के अध्यक्ष के कार्य, शक्तियां और भूमिका। अगर अलग अलग पॉइंट्स में हम डिवाइड करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि लोकसभा का अध्यक्ष जो भी कार्य करता है, जो भी शक्तियां करता है, वो उसका सोर्स क्या है। तो तीन सोर्सेज की चर्चा हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं। सबसे पहली बात, संविधान ने उसको कुछ शक्तियां या कुछ कार्य सौंपे हैं। तो पहला सोर्स क्या हो गया लोकसभा अध्यक्ष के कार्य और शक्तियों का, कि वो सीधे संविधान से अपनी शक्तियों को प्राप्त करता है। दूसरा, संविधान संसद को यह अधिकार देता है कि वो संसद की गतिविधियां चलाने के लिए नियम उपनियम बना सकती है। तो ऐसे नियम या उपनियम जो संसद के द्वारा बनाए गए हैं अपनी प्रक्रियाओं को तय करने के लिए, अपने कार्य संचालन के लिए, उन नियमों और उपनियमों से भी लोकसभा का अध्यक्ष शक्तियां प्राप्त करता है। तो दूसरा सोर्स क्या हो गया, लोकसभा की प्रक्रिया तथा कार्य संचालन के लिए बनाए गए नियम। और तीसरी बात, कुछ पार्लियामेंट्री कन्वेंशन हैं या हम जिसको कह सकते हैं संसदीय परंपराएं हैं, है ना, उन संसदीय परंपराओं के तहत भी लोकसभा का अध्यक्ष आ, कुछ शक्तियां प्रयोग में लाता है या कुछ कार्य करता है। तो मोटे तौर पर हम लोकसभा के अध्यक्ष की शक्तियों के तीन स्रोत बता सकते हैं, भारतीय संविधान, संसदीय परंपरा और लोकसभा की प्रक्रिया तथा कार्य संचालन के लिए बनाए गए नियम। इन तीनों सोर्सेस के बेस पर लोकसभा का अध्यक्ष क्या-क्या काम कर सकता है, तो सबसे पहली बात हम लोग बता सकते हैं, वो जो भी प्रक्रिया Constitution ने या संसद की प्रक्रिया के द्वारा, संसद के द्वारा बनाए गए जो नियम हैं, उन नियमों के अनुसार सदन की कार्यवाही चले, ये देखने का काम लोकसभा अध्यक्ष का है। तो इसको हम इन शॉर्ट क्या कह रहे हैं, सदन की कार्यवाही के संचालन का कार्य लोकसभा के अध्यक्ष का है। वो ये देखता है कि किस तरह से सदन की गतिविधियों को स्मूथली कंडक्ट करवाना है, कौन सी प्रक्रिया से सामान्य विधेयक, कौन सी प्रक्रिया से वित्त विधेयक करने हैं, अलग-अलग प्रस्तावों का क्या अर्थ है, उनको किन परिस्थितियों में कंडक्ट करवाना है। इन शॉर्ट हम कह सकते हैं कि लोकसभा का अध्यक्ष पूरे सदन की कार्यवाही को संचालित करने का अधिकार रखता है। ये उसका पहला कार्य। दूसरा काम, आ, वो सदन के अंदर आ, व्याख्या करने का काम करता है, जिसको हम कहते हैं एक्सप्लेनेशन कर देना। किसका एक्सप्लेनेशन देता है कि संविधान क्या कहता है या संसद की प्रक्रिया को चलाए चलाने वाले नियम क्या कहते हैं, उनका अर्थ क्या है, तो संसद के, Loksabha के सदस्यों के बीच में संविधान की उन नियमों की या संसद की प्रक्रिया के से संबंधित उन नियमों की व्याख्या समय समय पर व्याख्या करने का काम Loksabha के अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। हम एक एग्जाम्पल की बात करें यहाँ पर, अभी कुछ दिन पहले राजस्थान में आपको पता, आपको पता होगा कि राजस्थान में बहुमत को लेकर आ, कुछ विवाद छिड़ा था। अशोक गहलोत की सरकार के जो डिप्टी सीएम थे सचिन पायलट, वो अपने कुछ समर्थकों के साथ नाराज होकर चले गए। तो ऐसी स्थिति में अशोक गहलोत की सरकार के पास बहुमत है या नहीं, तो इस कंडीशन में जो हमारे विधानसभा के स्पीकर थे सीपी जोशी, उन्होंने अपनी शक्तियों का प्रयोग किया था और कहा था कि ये ये स्पीकर का काम है, कुछ कुछ चीजों को डिसाइड करना स्पीकर का काम है। Constitution क्या कहता है या संसदीय प्रक्रिया के नियम क्या कहते हैं उसको डिफाइन करने का राइट्स स्पीकर के पास है। तो जो एग्जाम्पल अभी हमने राजस्थान में देखा, वही एग्जाम्पल हम हम Loksabha के स्पीकर की बात करते हैं कि सदन से जुड़े हुए, Loksabha की गतिविधियों से जुड़े हुए, उसकी कार्यप्रणाली से जुड़े हुए संविधान क्या कहता है, संविधान के नियम क्या कहते हैं या संसदीय प्रक्रिया से जुड़े हुए नियम क्या कहते हैं, उसकी स्पष्ट व्याख्या, अंतिम व्याख्या करने का अधिकार केवल Loksabha के अध्यक्ष का है। ये उसका दूसरा दूसरा कार्य। तीसरा जिसको हम कहते हैं कोरम, गणपूर्ति। आपको मैंने पिछली कुछ क्लासों में बताया था कि Loksabha या Rajyasabha दोनों की बैठकों को संचालित करने के लिए मिनिमम वन बाई टेन, एक बटा दस लोगों का हिस्सा, सदस्यों का उपस्थित रहना आवश्यक है, तभी संसद की गतिविधियां संचालित की जा सकती है या चलाई जा सकती है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि Loksabha में भी जब Loksabha की बैठकों को संचालित किया जाना है तो मिनिमम कोरम है या नहीं, और मिनिमम कोरम होने के बाद ही वो Loksabha की बैठकें पूरी पूर्णतया आयोजित होगी, ये देखने का काम भी Loksabha के अध्यक्ष का है। आपको पता है कि मैक्सिमम 550 मेंबर्स होते हैं Loksabha के अंदर, 552, तो लगभग 55 सदस्य जब तक नहीं आ जाएं तब तक सदन का, सदन की कार्यवाही को Loksabha का अध्यक्ष संचालित नहीं कर सकता। तो ये एक और कार्य Loksabha के स्पीकर का। फिर एक अगली बात हम यहाँ पर बता सकते हैं कि Loksabha के अंदर आप लोगों को पता है किसी भी विषय पर डिस्कशन होता है व्यापक तौर पर। कोई भी बिल आ, पारित होने के पहले उस पर सदन के अंदर व्यापक विचार विमर्श होता है, पक्ष विपक्ष हर पहलू के पहलू पर उसके ऊपर चर्चा की जाती है। और उसके बाद अगर सदन, Loksabha के सभी सदस्य उस पर एक मत नहीं होते हैं तब उस विषय पर मतदान होता है कि ये विधेयक पारित किया जाना चाहिए या नहीं किया जाना चाहिए। तो ऐसे, ऐसी कंडीशन में उस विधेयक को मतदान के लिए सदन में Loksabha का अध्यक्ष प्रस्तुत करता है, Loksabha के सदस्यों से मतदान करवाता है और उस वोटिंग का रिजल्ट क्या रहा, उस बिल के फेवर में या अगेंस्ट में कितने वोट आए, ये निर्णय भी Loksabha के स्पीकर के द्वारा किया जाता है। यहाँ पर आप ध्यान रखना, जब इस तरह की जनरल वोटिंग होती है तब Loksabha का स्पीकर खुद स्पीकर के नाते उसमें वोट नहीं देता है, लेकिन इन केस अगर किसी विषय पर मतदान के दौरान इक्वल मत आ जाते हैं, सपोज करो कि कोई कोई विधेयक आया, 200 लोगों ने मतदान किया और 200 में से 100 फेवर में गए और 100 वोट अगेंस्ट में गए, तो ऐसी सिचुएशन के अंदर Loksabha Speaker को ये पावर होता है कि वो निर्णायक मत देगा। निर्णायक मत देगा मतलब अगर वो फेवर में दे देगा तो 101 हो जाएगा, अगर अगर अगेंस्ट में दे देगा तो 101 दे, हो जाएगा और फिर वो बिल उ, उस, उसके अकॉर्डिंग उसका डिसीजन लिया जाएगा। तो ये निर्णायक मत कहलाता है। निर्णायक मत का मतलब अगर सदन के अंदर किसी विषय पर मतदान के दौरान बराबर मत आ जाए तो Loksabha का अध्यक्ष किसी भी एक पक्ष की तरफ जो जिसको वो उचित समझता है उस पर अपना मतदान देकर उस विषय पर निर्णय लेने में सुविधा और सहजता प्रदान करता है। ये उसके निर्णायक मत की परिभाषा है। तो यहाँ पर हम क्या कह सकते हैं कि जनरल वोटिंग के दौरान तो Loksabha का अध्यक्ष अपने मत का प्रयोग नहीं करता है, लेकिन वो किसी विषय पर निर्णायक मत का प्रयोग कर सकता है। अगली अगर फंक्शन या पावर की बात करें तो हम कह सकते हैं कि Loksabha का अध्यक्ष दोनों हाउसेस की जो जॉइंट बैठक होती है उनकी अध्यक्षता करता है। आपको मैंने पिछली क्लास में अलग-अलग जॉइंट बैठक की बात, बात बताई थी। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी बिल को पारित करवाने में Loksabha और Rajyasabha में कॉन्फ्लिक्ट हो जाए, किसी बिल को पारित करवाने में Loksabha और Rajyasabha एक सहमत नहीं हो पाए, उनमें गतिरोध आ जाए, तो उस गतिरोध को समाप्त करने के लिए राष्ट्रपति संयुक्त बैठक आयोजित करवा सकता है। तो ऐसी संयुक्त बैठकों की अध्यक्षता Loksabha का अध्यक्ष करता है। इसी तरह जब भी राष्ट्रपति का अभिभाषण होता है जनरल इलेक्शन के बाद में या हर हर वर्ष के सत्र के प्रारंभ होने से पहले, तो ऐसे समय भी उन संयुक्त बैठकों की अध्यक्षता Loksabha के अध्यक्ष के द्वारा की जाती है। फिर नेक्स्ट बात हम ये कह सकते हैं, कोई बिल मनी बिल है या नहीं, है ना। जैसे मैंने आपको बताया था जनरल जनरल बिल साधारण विधेयक और धन विधेयक में अंतर होता है। तो कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, तो संविधान के अनुरूप किसी विधेयक को धन बिल सत्यापित करने का, वेरीफाई करने का काम Loksabha के अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। फिर एक अगली बात हम यहाँ पर बता सकते हैं कि हमारे यहाँ पर आ, आ, ये कहा गया है कि आ, बहुदलीय व्यवस्था है और बहुदलीय व्यवस्था के कारण दल बदल की आ, जो आ, प्रवृत्ति है वो व्यापक रूप से देखने में आती है। तो दल बदल के आधार पर कोई सदस्य Loksabha का Loksabha के लिए योग्य रहा है या नहीं रहा है, है ना, क्योंकि एक निश्चित नियम है कि आ, एक व्यक्ति अगर दल बदल करता है तो वो उस वो अपने दल की सदस्यता खो देगा, लेकिन अगर किसी दल से एक एक निश्चित संख्या में जो कि संविधान के द्वारा तय है, अगर उस निश्चित संख्या में सदस्य किसी दूसरे दल में जाते हैं तो वो वो सदन की सदस्यता से वंचित नहीं होंगे। तो ये दल बदल को लेकर कुछ प्रावधान हमारे यहाँ पर किए गए हैं। तो दल बदल के आधार पर कोई व्यक्ति सदन का सदस्य रहे रहा है या नहीं है, उसको लेकर अगर कोई संशय उत्पन्न होता है तो उस संशय का समाधान भी Loksabha के अध्यक्ष के द्वारा किया जा सकता है। और सुप्रीम कोर्ट ने 1992 के अंदर अपने एक डिसीजन के अंदर कहा था कि ऐसे फैसले को न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है। अभी थोड़ी देर पहले मैं आपको राजस्थान का जो एग्जाम्पल दे रहा था, आप, आप लोगों ने देखा था कि जब 2018 में राजस्थान की विधानसभा के चुनाव हुए थे तो बहुजन समाजवादी पार्टी से छह विधायक चुने गए थे, लेकिन बाद में उन्होंने कांग्रेस के अंदर अपना विलय कर दिया सभी छह लोगों ने। तो आ, कुछ आ, कुछ राजनीतिज्ञ ये कहते हैं कि इस विलय के कारण आ, उनकी बहु, बहुजन समाजवादी पार्टी की सदस्यता समाप्त हो जानी चाहिए और इसी बेस पर विधानसभा की सदस्यता भी समाप्त होनी चाहिए। लेकिन नियमों के तहत क्या कहा गया कि सभी बहुमत बहुजन समाजवादी पार्टी के सभी सदस्यों ने, एक सदस्य अगर करता तो उसकी सदस्यता जा सकती थी, लेकिन चूंकि सभी सदस्यों ने दल बदल किया है तो वो दल बदल वैलिड है। तो ये ये निर्णय किसका रहा? विधानसभा के अध्यक्ष का रहा। तो इस रूप में हम क्या कह सकते हैं कि दल बदल के आधार पर किसी सदन के, लोकसभा सदन के सदस्य की योग्यता के संशय का समाधान भी लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। तो ये उसका एक और कार्य हम बता सकते हैं। इसके अलावा आ, हम बता सकते हैं कि लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो कुछ महत्वपूर्ण समितियों का पदेन सभापति होता है, जिसको हम कहते हैं एक्स ऑफिशियो चेयरमैन। वो वो कौन सी होती है जिसमें हम बता सकते हैं मुख्य तौर पर कि जो एक बिजनेस एडवाइजरी कमेटी होती है जिसको कार्य मंत्रणा समिति कहा जाता है, या जो रूल्स कमेटी नियम समिति होती है, या जो जनरल पर्पस कमेटी होती है, ये सदन की गतिविधियों को चलाने के लिए महत्वपूर्ण समितियां हैं और इन समितियों का पदेन सभापति यानी कि सदस्य तो लोकसभा के सदस्य होंगे, लेकिन इन समितियों का अध्यक्ष भी लोकसभा का अध्यक्ष ही होता है और वो इन समितियों की मंत्रणाओं, इनके कार्य प्रणालियों, इनकी सिफारिशों के अनुरूप लोकसभा की गतिविधियों को संचालित करने में अपनी भूमिका निभाता है। इसी तरह से हम ये कह सकते हैं कि लोकसभा के अंदर कुछ महत्वपूर्ण समितियां होती है, जैसे पिछली क्लास में हम लोगों ने देखा था लोक लेखा समिति, सार्वजनिक उपक्रम समिति जो सार्वजनिक लेखों की जांच करती है, है ना। तो ऐसी समितियों के सदस्य कौन होंगे, उनके अध्यक्ष कौन होंगे, ये सब लोकसभा का अध्यक्ष तय करता है नियमानुसार। और समय समय पर उन समितियों के कार्यों का ऑब्जर्वेशन भी लोकसभा के स्पीकर के द्वारा किया जाता है। तो ये एक और उसका कार्य हम बता सकते हैं। फिर यहाँ पर हम एक और एक और बात बता सकते हैं आप लोगों को, प्रिविलेज के बारे में मैंने बताया था कि लोकसभा संसद के सदस्यों को कुछ प्रिविलेज दिया गया है कि सदन की कार्यवाही जब चल रही हो तो उनके ऊपर आपराधिक गतिविधियों को लेकर एक्शन नहीं लिया जा सकता। लेकिन उसमें यदि और डिटेल में हम देखें तो Loksabha का स्पीकर अगर परमिशन दे तभी Loksabha की सीमा में कानूनी कार्यवाही की जा सकती है। यानी कि अगर कोई एमपी अगर क्राइम करता है और उस दौरान सदन का सत्र चल रहा है तो पुलिस बिना स्पीकर की, Loksabha Speaker की अनुमति के उसके खिलाफ एक्शन नहीं ले सकती है। अगर किसी एमपी के अगेंस्ट पुलिस को एक्शन लेना है तो या लीगल एक्शन उस, उसके अगेंस्ट लेना है तो पहले लोकसभा अध्यक्ष की अनुमति लेनी होगी। तो ये एक और राइट या पावर हम बता सकते हैं Loksabha के अध्यक्ष का। एक अगली बात हम बता सकते हैं कि अगर प्राइम मिनिस्टर ये चाहे कि किसी सेंसिटिव इशू पर सदन की कोई गुप्त बैठक करनी है, यानी कि जैसे आपको पता है कि रोज जो संसद की गतिविधियां चलती है वो लाइव टेलीकास्ट होती है, पब्लिक डोमेन में ये रह पता चलता है कि क्या क्या डिस्कशन हो रहा है, क्या बातें सदन के अंदर हो रही है, है ना। लेकिन अगर किसी सेंसिटिव इशू पर Loksabha की कोई गुप्त बैठक करवानी है, यानी कि उस बैठक के बारे में पब्लिक डोमेन में कोई इंफॉर्मेशन नहीं आए, तो ऐसी ऐसी परमिशन भी Loksabha का स्पीकर दे सकता है। तो ये उसका एक और राइट हम बता सकते हैं। दूसरी बात, Loksabha की गतिविधि चलाने की जिम्मेदारी या Loksabha को कंडक्ट करने की जिम्मेदारी Loksabha की अध्यक्ष की है, तो वहां पर डिसिप्लिन मेंटेन रहे ये देखने का काम भी Loksabha के अध्यक्ष का है। आप लोगों आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि फला व्यक्ति को लोकसभा अध्यक्ष ने सदन से निष्कासित कर दिया या उसको इतने दिन बैठकों में बैठ, भाग लेने से वंचित कर दिया या फला व्यक्ति को सार्जेंट एट आर्म्स के माध्यम से सदन से बाहर निकाल दिया। तो अगर कोई व्यक्ति सदन की बैठकों में अनुशासनहीनता करता है तो सदन की गरिमा को बनाए रखने के लिए नियमों के तहत उन्हें दंडित करने का काम भी Loksabha का अध्यक्ष कर सकता है। फिर कुछ और अगर बात हम यहाँ पर करें तो हम कह सकते हैं कि सदन के अंदर हिंदी और इंग्लिश डिस्कशन की एक कॉमन लैंग्वेज रहती है, लेकिन अगर इसके अलावा भी सदन का कोई सदस्य अपनी मातृभाषा में या अपनी स्थानीय भाषा में अपनी बात रखना चाहे तो इसके लिए उसको लोकसभा अध्यक्ष से अनुमति लेनी पड़ती है। अन्य भाषा में बोलने की अनुमति भी किसी सदस्य को Loksabha के अध्यक्ष के द्वारा प्रदान की जाती है। फिर एक अगली अगली बात हम यहाँ पर बता सकते हैं कि किसी भी विधेयक को, सपोज करो कोई विधेयक सरकारी विधेयक है या गैर सरकारी विधेयक है, अगर Loksabha में प्रस्तुत करना है तो पहले उसकी इंफॉर्मेशन Loksabha के अध्यक्ष को देनी पड़ेगी और उस इंफॉर्मेशन के बाद में ही वो विधेयक Loksabha के अंदर प्रस्तुत किया जा सकता है। यानी कि लोकसभा अध्यक्ष की अनुमति से Loksabha के अंदर कोई बिल प्रेजेंट होता है। इसी तरह से हम ये भी कह सकते हैं कि Loksabha में जो सदन का नेता होता है उस सदन के नेता से विचार विमर्श करके लोकसभा अध्यक्ष ये तय करता है कि जो अलग-अलग सब्जेक्ट्स पर डिस्कशन होगा उसके लिए कितना टाइम डिसाइड किया जाए, एक दिन किया जाए, दो दिन किया जाए। तो अलग-अलग विषयों पर मंत्र सदन के सदस्यों में विचार विमर्श या मंत्रणा के लिए समय का निर्धारण भी लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा सदन के नेता से परामर्श करके लिया जाता है। एक अगली अगली और आ, पावर की अगर हम बात करें तो अगर कोई विधेयक लोकसभा से पारित हो जाता है, लोकसभा के सदस्य अगर किसी विधेयक को पारित कर देते हैं तो उस पर लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा उसको प्रमाणित किया जाता है। हम ये कह सकते हैं कि लोकसभा के अध्यक्ष, जैसे संसद के द्वारा पारित विधेयक पर राष्ट्रपति के हस्ताक्षर जरूरी हैं, उसी प्रकार से अगर लोकसभा ने किसी विधेयक को पारित कर दिया है तो उस, उसकी प्रमाणित, उसको प्रमाणित करने के लिए लोकसभा अध्यक्ष के हस्ताक्षर या उसकी मंजूरी आवश्यक रखी गई है। ये एक और उसका कार्य हम लोग बता सकते हैं। फिर यहाँ पर हम एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड के अंदर देखें तो सेक्रेटरीट होता है, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीट, जिसको संसदीय सचिवालय कहते हैं, जो संसद से जुड़े हुए सभी प्रशासनिक कार्यों को देखने का काम करता है। तो इस पार्लियामेंट्री सेक्रेटरीट पर भी लोक, लो, लोकसभा अध्यक्ष का नियंत्रण रहता है, उसके दिशा निर्देश में ही वो लोग काम करते हैं। आप लोगों को ये भी पता है कि लोकसभा या संसद के दोनों सदनों के अंदर आ, आ, सद, संसद के सदस्य तो बैठते ही हैं, लेकिन एक लॉबी और गैलरी और होती है जिसमें मीडिया के लोग भी बैठ सकते हैं और आ, आम जनता भी परमिशन लेकर बैठ सकती है। तो ऐसे ऐसी लॉबी को या ऐसी गैलरी को प्रेस या पब्लिक के लिए नियमित करना, उनको कंट्रोल करना, उनको निर्देशित करने का काम भी लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा किया जाता है। एक और बात अगर हम यहाँ पर कहें तो आ, आपने देखा होगा कि जिस लोकसभा के अध्यक्ष और लोकसभा के सदस्यों के बीच में टेबल पर कुछ एम्प्लॉइज बैठे रहते हैं ना, तो वो लोग करते क्या है, सदन में जो कुछ भी बोला जा रहा है, जो कुछ भी हो रहा है, उनको रिकॉर्ड में रखते हैं। तो आ, संसद की, लोकसभा की गतिविधियों से या उसकी कार्यप्रणाली से जुड़े हुए जितने भी रिकॉर्ड्स हैं, उन रिकॉर्ड्स को मेंटेन करवाना, उनको उनकी सुरक्षा करवाना, ये सब दायित्व लोकसभा के अध्यक्ष का होता है। तो ये कुछ महत्वपूर्ण कार्य और शक्तियां हम लोकसभा के अध्यक्ष की बता सकते हैं।